हाँ सीधी तो हो जाती है। देखना जरा, ये फ़ोटो मैंने instagram पे लगाई थी, यहाँ से हमने यूट्यूब का सफ़र शुरू किया था। थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ इसके बारे में, थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ। बड़ा गजब था ये। जब मैं इस तरीके की ये पैंट पहन के और पेट तक चढ़ाया करता था, बाद में उसने कहा था तुम अंकल लगते हो, तुम्हें पता नहीं है। ये मेरा रूपरेखा था और ये मोबाइल लगा करता था, बड़ा अटपटा सा मोबाइल जिससे हम लाइव करते थे, ठीक है। ये बोर्ड हुआ करता था इस रूम में। मैं ये रूम समझ लीजिए इस फ्लैट का सबसे अच्छा रूम था। यहाँ बाहर इस रूम में मैं सुपर थर्टी की क्लासेस चलाया करता था। ये जो स्टूल रखे हैं ये मैं ही लगाया करता था। कितनी बार ऐसा होता था कि बच्चों के आने से पहले मैं स्टूल लगा रहा हूँ। और एक ही रूम में ये पुराना एसी खरीदा था हमने जो था, और इस वजह से हमें क्या करना पड़ता था, रात को यहाँ सोते थे और सुबह साढ़े सात बजे क्लास लगती थी, तो भाग के फिर हमें सब कुछ अंदर करना पड़ता था। फोल्डिंग पे सोते थे, फोल्डिंग समेटने पड़ते थे। ये वैसा वाला फ्लैट था जहाँ पे एक ही रूम से तीनों अंदर तक एंट्री करते हैं। तो यहाँ से एक अंदर एंट्री करके रूम था और लास्ट में एक और रूम था बहुत गंदा, जहाँ हमेशा अंधेरा रहता था, जिसमें मैं सोता था हमेशा। वो मेरा रूम था, पता नहीं वहाँ रह के भी मैं इतना पॉजिटिव कैसे था, मुझे आज भी यकीन नहीं होता। आज तो थोड़ी सी धूप नहीं मिलती तो घुटन होने लगती है, लेकिन ये भी दौर था, इस दौर से हमने ये शुरू किया था अपना सफ़र यूट्यूब का। यहाँ पे मैं ये कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडुलरिटी पढ़ा रहा हूँ। ये फ़ोटो अभी मिली मुझे तो मैंने इसको instagram पे डाला। instagram पे मैं ये सारी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। जब मैं टी शर्ट लाया था तब इतनी टाइट आ रही थी, मुझे लगा था टी शर्ट ख़राब होती हैं, चुभती हैं, वो चुभ इसलिए रही थी, टाइट बहुत थी। अब मैंने वजन कर लिया कम, तो अब ये बहुत कंफर्टेबल है, बहुत सही लग रही है। इसीलिए कहते हैं कपड़े हमेशा छोटे लाओ, एक मोटिवेशन बना रहेगा कि मुझे वजन कम करके पहनने हैं। मोटे हलवा मत बनो, मुझे तो अभी और कम करना है, कम से कम पैंतालीस किलो और कम करना है अभी। तीन लोगों का करना है, अपना नहीं अकेले। बचेगा क्या पैंतालीस कम करने के बाद? तो कई लोगों का तो हमारे स्टाफ में पैंतालीस है भी नहीं।